बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to Anushy Kitchen. आज मैं एक क्विक सी सब्ज़ी की recipe share करूंगी। इसको बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम वक्त लेती है और जल्द बन जाती है। तो चलिए फिर इस recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हाफ कप ऑयल को गर्म करेंगे, फिर इसके अंदर एक मीडियम साइज़ का प्याज ऐड करके इसको सोते कर लेना है। तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए आपने इसको फ्राई करना है। फिर इसमें हाफ़ के जी आलू ऐड कर देने हैं। आलू को पतला पतला काटा हुआ है, इस तरीके से बहुत जल्दी पक जाएंगे, गलने में इनको टाइम नहीं लगेगा। इसको चार से पाँच मिनट अच्छी तरह भूनने के बाद अब इसके अंदर हमने वन टेबल स्पून ज़ीरा ऐड किया और one tablespoon ginger garlic paste add किया। इसको अच्छे तरीके से एक मिनट तक फ्राई करेंगे। फ्राई करने के बाद अब इसके अंदर दो टमाटर ऐड कर देने हैं और टमाटर को मिक्स करेंगे और कवर करके हमने इसको पकने के लिए रख देना है ताकि टमाटर के पानी में आलू भी अच्छे तरीके से गल जाए। लो फ्लेम के ऊपर हमने इसको पका लिया है। तकरीबन छः से सात मिनट हमने इसको फ्राई किया है। टमाटर भी अच्छे तरीके से गल चुके हैं और आलू भी नाइन्टी परसेंट तक गल चुके हैं। अब इसके अंदर हमने स्पाइसेस ऐड करनी है। वन टेबल स्पून इसमें रेड चिली ऐड करेंगे, हाफ टेबल स्पून इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे, हाफ टेबल स्पून इसमें हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून गरम मसाला, वन टेबल स्पून इसमें धनिया पाउडर ऐड करना है। अच्छे तरीके से इसको फ्राई करना है। एक मिनट तक इसको फ्राई कर लेंगे। इन स्पाइसेस के साथ आपने इनको अच्छे तरीके से फ्राई करने के बाद अब इसमें तीन से चार हरी मिर्चें ऐड कर देनी है। इनको दोबारा से एक से दो मिनट फ्राई करने के बाद अब इसके अंदर दही ऐड कर देना है, टू टेबल स्पून। अच्छे तरीके से इसको फ्राई करना है ताकि दही का पानी खुश्क हो जाए। ये देखिए अच्छे तरीके से इसकी भुनाई कर ली है, बहुत अच्छे से ये भून चुका है। अब इसके अंदर हमने Shimla Mirch ऐड करनी है। दो सौ पचास ग्राम Shimla Mirch है। इसको हमने थोड़ा सा मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा हमने इसको नहीं पकाना, बस कवर करके लो फ्लेम के ऊपर हमने इसको पकाना है। देखिए लो फ्लेम के ऊपर हमने इसको पका लिया था। हल्की सी ये सॉफ्ट हो चुकी है, आलू भी अच्छे तरीके से गल गए हैं। बहुत ज़्यादा अब हम इसको नहीं पकाएंगे वरना Shimla Mirch का कलर और इसका जायका दोनों ही गायब हो जाएंगे, अच्छे नहीं लगेंगे। तो बस आपने इसको इतना ही पकाना है। अब इसके अंदर हाफ़ कप हमने इसमें धनिया ऐड कर देना है फ्रेश। अच्छे तरीके से इसको मिक्स करेंगे। अब इसको आपने कवर करके फ्लेम को पहले हाई करना है और फ़ौरन ही आपने इसको लो बंद कर देना है फ्लेम को, और फिर आपने इसको एक से दो मिनट तक कवर करके रखना है। फिर आपने इसको डिश आउट कर लेना है। देखो बहुत ही मज़ेदार aloo Shimla Mirch का salan रेडी है। इसको गरम गरम रोटी और पराठे के साथ सर्व करें, बहुत ही मज़ेदार लगता है। video अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को subscribe कर लें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।